कि अगेंस तो आपने पिछले छे साल में क्या किया कि आपको वोट दिया जाए और हमें ना दिया जाए मैं एक और बात भी आपको पूछना चाता हूं इसे कहना चाता हूं मैंने किशन रेडी साब यहां से सेंट्रल मिनिस्टर है बीजेपी के एंडिये में हैं तो मैंने उनको एक क्वेश्चन पोस्किया मैंने का किशन भाई मैं पिछले छे साल में 67,000 करोड कर्च करके मैंने दिखा सकता हूं आप एक ऐसा चीज बताइए जो आपने किया पिछले छे से एक चीज़ ज्यादा भी नहीं पूछ भी है थरबाद के लिए शहर है थरबाद के लिए एक ऐसा चीज बताओ एक बसे मैं सव दिखाऊंगा आप एक दिखाऊ तो मालू मैं किशन अना क्या बो सब्सक्राइब को किशन अना से एस एवरीटिंग यूव डन मेरा उसमें शेर है तो मैं भी बोला भाई एक बार देख लेंगे इसाब किताब कर लेंगे दिखो मैं मेरी मैथ मैं नोड़ फैनेंशिल विज तो मैं बोला हमारे फैनान्स सेकेटरी के साथ मैं बैट गया मैं सब्सक्राइब कैल भी क्या हुआ कि पिछले शलमे तिलंगाना ने कि isलंग यहां रोग्री तिलंगाना की जिनटा ड़ फिस पानगाना चाहें पशियक कश्य्स साथ क्वेट because it's a federal Republic they are supposed to support every single state in the Indian Union so by devolution and through Finance Commission grants they have given us in the last six years one lakh 40,000 crores to do lock 72,000 crore हमने उनको दिया उन्होंने वापिस हमें एक लाग 40,000 करोड दिया मतलब गया यहां से एक रुप्या आया वापेस आठाना अब अमिच्शा साहब आते हैं हैंधरबाद कल आ रहें फिर कल परसू आ रहें मैंने सुना प्रदान मंत्री भी आ रहें अभी पता चला मुझे परसू आ रहें यह नहीं मजाग ने करूं आ रहे हैं गली इलेक्शन के लिए दिल्ली से लीडर आ रहे हैं शाद डॉनल्ड ट्रम्प भी आएंगा देखो तो अमिच्शा साहब आते हैं यहां पर आके बोलेंगे आके बोलते हैं इससे पहले बोल चुके हैं कि हमने तिलंगाना को एक लाख करोड दिया अमिच्शा साहब मैं पुछना चाहता हूं लेंदेन की अगर बात होती है दिया किसने लिया किसने यहां पर बताओ मैं बोल रहा हूं दो लाख 72,000 करोड हमने आपको टैक्सेस में दिया आपने हमें वापिस 1,40,000 करोड दिया तो लेंदेन की बात आती है कौन किसको क्या बाकी है आप बोलो आज कहां गया हमारा बाकी जो आठाना बाकी जो एक लाग 3,000 करोड कहां जा रहा है आपके वारनासी में आपके पटना में आपके गुजरात में आज जो सडक बन रहा है बिजली बन रहा है उसमें हमारा हिस्सा है आपका यहां पर कुछ नहीं है मैं ब प्राउड इंडियन आम नाट सेइंग इफ आई पे वन रूपी शुट गेट बैक वन रूपी मैं इतना बेवकूफ नहीं हूं मैं बस यही बोल रहा हूं कि आप यह शोटी सी बात का बतंगड बनाके मैंने आपको दिया यह पोज मत मारू यह जानता हूं एक कंट्री का राइल्वेस चलाना है डिफ्न चल अबर्डर सेक्यूरिटी है मैं सब जानता हूं हमएं कॉंशियों सेंट्राउड इंडियन आंप नातक मत कर वा कि विवन अखिन थी और यह यह आपने मैं जांता हूं ने ग्रैंउट-P हिफाज़त करना है जिम्हेदारी है Central Government का मैं पूरी तरह से वाकिव हूं बट तो कमेंट पोज लाइक गिवन मी सम्थिंग आउट अब दो ऑडिनरी कि ऐसा कुछ आपने कर दिया ऐसा कोई हमारे लिए बहुत-बड़ा महरबानी आपने कर दिया यह पोज नको मारो है जानकारी है कि किसने किसको दिया क्या होगा मैं आप सभी लोगों से एक बात कहना चाहता हूं मैं कह रहा हूं आप फूचो वोट डेवलेप्मेंट डेजंड आप वो लो किया क्या आपने छे साल में बोलो अगर वापिस आपको एक मोका दिया जाता है तो क्या करो यह भी बताओ वो नहीं बताते हैं यहां के का है है कि हैदराबाद मार्केट में इलेक्शन में एक नया आदमी आ गया कि बिनलाडन कोन है बाबर कोन है यह कहां से आगए हैदराबाद एलेक्शन में उनसे हमारा क्या वास्ता है कुछ भी वोटर है क्या यहां के है है अब बात करो इस्यूस पर सड़क कहां बनाओगे ड्रेनेज कहां बनाओगे पार्क कैसे बनाओगे लोकल बॉड़ी एलेक् ने कुछ भी बोलना और फिर बात करते हैं अलग अलग अजीबी बात करते मोतैं रोहिंच यह कल स्म्रीतरानी मेडम है रोहिंच तो मैं बुलानकू रोहिंच कि पिछले ची साल से कोव坊 है दिल्ली में आपके रक्ष्मंत्री क्या कर रहे हों मंत्री क्या ए आधार pig जेने वाले मंतरी क्या कर रहे हापी का गौवर्णमेंट है इस लाप पॉंट यूर फिस और सेंग तोड़ देर इस इंफिल्ट्रेशन इस कंट्री स्लाप ऑन यू शेम यू आप जो लोग विफासद करने की बात करते हैं इस मुल्क की अगर आप ठीक से काम करते तो आते कैसे तो यह जो बात किया जाता है लोगों को भावुक बनाने का लोगों को उकसाने का लोगों को प्रोवोक करने का रिलीजियस लाइनस पे यह जो है मैं बोल रहा हूं कि लेट आई टी लाइफ साइंसेस एरो स्पेस लोजिस्टिक्स ट्रैंस्परेशन टेक्स्टाइल्स फार्मा एक आदमिया इससे दिखाओ हमारे अपोनेंट से जो आके डिबेट कर सके हमारे साथ कि क्या बेसिस पे कौन सी सेक्टर पे डिपेट करेंगे आई बात करते हैं आई यह पालसी पे। चर्चा करो जॉब्स के चैटकर और के टुम्हूं पित्रचा करो नहीं करेंगे बुलेंगा आक्ट अव गॉड आक्ट अफ गॉड़् आपैक बार याद करो करोना शुरू होने से पहले उससे पहले जो आठ कौर्टर थे एट कौन less than that of Bangladesh and less than that of Sri Lanka why because of the disastrous economic policies pursued by Honorable Prime Minister and his team right-wing politics and left-wing economics a combination but deadly a unka agenda is इसलिए आज जो देश भाग रहा था तरक्की के तरफ उसको बीच में टांग अड़ा के गिरा दिये आठ कौर्टर स्लोडाउन फिर जाके आ गया लॉकडाउन अब रिसेशन अब मोडी साब कह रहे थे हर साल दो करोड नए employment create करेंगे नए jobs create करेंगे मतलब अभी तक तो बारा करोड जॉब मिलना चाहिए था कि बारा करोड चोड़ो है सो गए हैसे जो हैसे जोब चले गए इस बात पर डिबेट कर आओ एकॉनमी पर डिबेट करेंगे आ जो कोई नहीं आता मालूम उनको एकी चीज़ हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम मुसल्मान को इस देश का दुश्मन दिखाओ वोट ले लो कि खतम गाये बोज़ाओ मैं क्या बोल रहा हूं सोचो आप आज मोडी साब से कोई पूछता है कि कलकिशनना से पूछे किस यार साब कह रहे हैं कि आप पब्लिक सेक्टर सारे बेज रहे हूं क्यों बेच रहे हूं बोलते हैं एर इंडिया तो लॉस में है इसलिए बेच र इंडिया सिट इंडिया स्टैंड इंडिया बहुत सारे नया प्रोग्रम लेकर आए अभी बेचो इंडिया इसलिए मैं बोल रहा हूं सोचो इंडिया सोचो इंडिया क्या हो रहा सोचो भावक ना हो जल्द बाजी में ना रहो जल्द बाजी में ना रहो सोचो सोचो समझो साथ समझ के वोट करो भावक नहों तो मिनिट सोच आराम से बैट के सोच मैं जो बोला अभी तक अगर मैं कुछ भी गलत बोला लेट इम कम लेडेम डिबेट लेट इम गाम प्रिस्टेटिक्स बकवास नहीं बाबर बिनलाडन कोने बही है है को निनों है रभराबाद से क्या वां elét Bett उत एक dag च्ऩ ए शर्जीकर स्ट्राइक का प्रकते मालूम है तुम्हारे को कि आ सोंच कर दूद बात बात भी कर रहे सोंच के करो कहां बात करें किया बात करें this sort of division is unacceptable this sort of rhetoric is unacceptable सोन समझ के बोलो बदनसीबी तो यह है हमारी जिनको बोलना चाहिए दिल्ली में वो तो एकदम हतम हो गए बोल नहीं पा रहे उनों इसलिए हमारे को छोटे-छोटे पार्टी हैं छोटे-छोटे राज के मोड़ी साब बार बार बोलते रहते हैं वोकल फॉर लोकल वोकल फॉर लोकल मैं इसलिए आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं आज तिलंगाना में लोकल पार्टी को ने फिर हम हैं तो आप डि 되지 거죠 पार इंगे डिल्ली वोइश यह सब्डाइब हों हम यहीं के लगाना क halls औप रहेंगे व्यान के गिरेंगी कुछ भी यहीं पे रहेंगे जूना आ दिल्ली से टूरिस्ट वापी जाएंगे फिर रहेंगे तो हम आप सोचिए बाड़ आई थी हैदरबाद में बारिश आई थी हमने साड़े छे लाक लोगों का हेल्प किया दस दार रुप्या दिया 664 क्रोर्स टुबी प्रिसाइस हेल्प किया हमने फिर यह जो लोग आ रहे हैं अभी दिली से कहां थे यह लोग हम थे नीडीप वाटर में थे हम हमारे शेयर में चाओ तरफ हम गये मदद कर रहे थे हम हमारे मले हमारे कॉर्परेटर हम थे कहां गये लोग अभी आ रहे हैं टूरिस्ट बनके हमने पूछा उनको रिक्वेस्ट किया दूसरे दिन सीम साब ने लिटर लिखा पीम को कि बाड़ा गई हमारी हमारे यह लोगों को नुकसान हुआ तो मदद कीजिए 1350 क्रोर इंटरम रिलीव दीजिए एक पैसा भी नही इन वीक्स अव्लैप्स्ट मोर इंपोर्टेंटली करनाटका में बाड़ाता है चार दिन चार फोर्थ दे यह दिरपा राइस लेटर 669 क्रोर गिवन टू बंगलूर गुजरात में बाड़ाता है पता नहीं आया भी नहीं नहीं पता मोदी साब जाते हैं पांसओ करोर दे क आते हैं वाइद स्टेप मदली ट्रीटमेंट वास हम नहीं है क्या हिंदुस्तान में हैदरबाद नहीं है आपके इंडिया में एक का की रीत है हमारा इंडिया है हम इंडिया में एहम हिस्सा एक ग्रोइंग स्टेट है मदद करो हमारी भी नहीं करते हैं तो मेरी रिक्वेस सा करेंगे युलोग हमें तोड़ना चाहते हैं यी अन पर एक कि करेंगे कि आज एक डिसाइसिव लीडर रहं तरफ are और डिसाइसव पोल शीजैंडिसव और दूसरे तरफ दिवाइज इपॉलिटिक्स है कया चाहीत बिसनेस चलना चाहिए दंदा चलना चाहिए रोल फुपी इस वाट फीप एकॉनोमी रॉनिंग अन्लेस अधापनेश नुव जॉब जॉब नुव जॉब जॉब अधिन विए पॉर्ट इसमें तो जरूर पकड़ो मेरे को बोलो अरे का करे बाई तुम बलके बोलो क्या करे I'm offering you something to look at and punch holes if need be उनको भी बोलने दो कि हमने क्या किया ओने बात करते छे साल में क्या करे आगे जाके क्या करेंगे बलते नहीं बलते so my request to all of you is kindly bless a progressive leader who's with us in the form of honorable CM KCR साब please continue to support us not just support us support the city support the growth of the city and मेरी सबसे बड़ी complaint हाइदरबाद इससे एक है आप लोग बाहर नहीं निकलते वोट नहीं डालते अब हमारा अगर रूरल एरिया है तलंगाना में वहां पे वोटिंग होती 85-90 परसेंट हाइदरबाद में कभी 45 नहीं क्रॉस होता है हमारे लोग बहुत माहिर हैं घर बैटके वाटसअप में मेसेज डालो ट्विटर पे गाली दो फेस्बुक में कोई मेसेज डालो वो तो करते बाहर आते नहीं वोट नहीं डालते अगर आपके दिल में हमारे लिए कुछ प्यार महबबत या कुछ भी सपोर्ट करने का इरादा है तो बाहर निकलो वोट करो घर बैटके केसी आर अच्छा है वही बिजली मिल रहा केसी आर अच्छा है मेरे को पानी मिल रहा क्या होता उससे जुबानी जमां खर्शते कुछ नहीं होता बाहर निकलो वोट करो सपोर्ट करो तब जाके हमारी शहर हमारी स्टेट आगे बढ़ेंगी बस मैं चेंद लफ्ज मैं कहता हूं और नासिर को फिर से मैं तैंक्स करता हूं जी जमारी से प्राइब नहीं है त्राइब नहीं हो इन कम और नहीं है अजय है